आज हमें Exercise 9.3 का क्वेश्चन नंबर 5 करना है और ये क्वेश्चन इस एक्सरसाइज का आखिरी क्वेश्चन है। तो चलिए टाइम वेस्ट किए बगैर हम हम आते हैं हमारे क्वेश्चन की ओर। हमारा क्वेश्चन है ऐड। ऐड करना, ये जो बाइनोमियल्स हमें दिए गए हैं इनको ऐड करना है। तो देखिए क्या करेंगे, पहले हम इनको लिखेंगे। P into P minus Q है, कॉमा की जगह प्लस डालेंगे क्योंकि हमें ऐड करना है। Q into Q minus R है, एंड की जगह भी प्लस आएगा क्योंकि हमें क्या करना है, ऐड करना है। यहाँ पर R into R minus P है। अब देखिए ऐड करने से पहले हम क्या करेंगे, इसको थोड़ा हल करेंगे, सिंप्लीफाई करेंगे और ठीक तरह से बनाएंगे जिससे हमें आसानी होगी इसको ऐड करने में। तो P को जब P के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो ये P square आ जाएगा, बेसिस सेम पावर ऐड करके, minus P Q plus Q square, Q into Q plus minus minus Q R plus ये वाला प्लस नीचे R square plus minus minus R P। ठीक है, अब इसको थोड़ा ठीक तरह से लिखेंगे, स्क्वायर वाली अलग, पी स्क्वायर आता है, क्यू स्क्वायर आता है, प्लस आर स्क्वायर आता है, फिर माइनस पी क्यू ये वाला, माइनस क्यू आर ये वाला, माइनस आर पी। इस तरह से इस वाले पार्ट का हमने क्या निकाला, आंसर निकाला, और ये वाला पार्ट हमारा होता है कंप्लीट। अब इसी तरह से दूसरा पार्ट भी हमें करना है, इसको भी ऐड करना है। तो देखिए क्या करेंगे, ये ट्राइनोमियल है, पहला वाला पार्ट जो था वो बाइनोमियल था, इसमें क्या है, ट्राइनोमियल है, ट्राइनोमियल्स को ऐड करना है। तो देखिए क्या लिखेंगे सोल्यूशन में, पहले हम ऐसे लिखेंगे जो हमें क्वेश्चन दिया गया है, z minus x minus y, and की जगह ऐड डालेंगे two y into z minus y minus x। अब इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करेंगे और इसके बाद हम इसका आंसर निकालेंगे। तो देखिए क्या बन जाएगा, two x z, two x z बन जाएगा क्योंकि टू को इसके साथ वन, नंबर वन है तो टू वन हज़ार टू आएगा, एक्स एक ही है तो एक ही आएगा, जेड भी एक ही आएगा, minus two x square basis same power add होगा, ये माइनस इसके साथ प्लस साइन है, प्लस माइनस माइनस आएगा, इसी तरह से यहाँ भी minus two x y plus two y z plus minus minus two y square plus minus minus two x y। ठीक है, अब देखिए क्या होगा, पहले हम लिखेंगे माइनस टू एक्स स्क्वायर क्योंकि इसकी डिग्री जो है वो टू है, तो पहले ये लिखेंगे, फिर इसके बाद लिखेंगे माइनस टू वाई स्क्वायर, पहले हमने ये लिखा, फिर हमने ये लिखा। अब देखिए इसके बाद लिखेंगे हम ये प्लस है टू एक्स जेड और माइनस टू एक्स वाई, यहाँ भी माइनस टू एक्स वाई, तो ये माइनस फोर एक्स वाई बन जाएगा और आखिर में आएगा टू वाई जेड एड वाला। तो इस तरह से ये दो पार्ट्स हमारे सॉल्व हो गए। अब आते हैं हम हमारे सी पार्ट की ओर। तो देखिए हमारा सी पार्ट क्या है, three L into L minus four M plus five N from Four L into ten N minus three M plus two L, इसको सब्ट्रैक्ट करना है। क्या करना है? सब्ट्रैक्ट। अब सब्ट्रैक्ट में दो चीज़ों का पता होना ज़रूरी है। एक को हम कहते हैं माइन्यूएंड। माइन्यूएंड होता है वो बड़ा वाला नंबर जिसमें से हमें सब्ट्रहेंड बाहर निकालना होता है। कौन सा? सब्ट्रहेंड बाहर निकालना होता है। तो फ्रॉम के बाद वाला नंबर जो है ये हमारा माइन्यूएंड है। क्या हुआ? यही हमारा माइन्यूएंड हुआ। और फ्रॉम से पहले वाला हमारा सब्ट्रहेंड होता है। इन दोनों को जब हम डिफरेंस ये निकालेंगे, सब्ट्रैक्ट करेंगे तो हमें मिलेगी वहां से डिफरेंस, क्योंकि जब हम माइन्यूएंड में से सब्ट्रहेंड को निकालते हैं तो वहां से हमें क्या मिलता है? डिफरेंस मिलता है। तो देखिए इसको दो तरीके करने के, एक तो सीधा हॉरिजॉन्टल मेथड में आप कर सकते हो और दूसरा कॉलमन मेथड में। कॉलमन मेथड में जिस तरह से हम करते आते हैं, कर जिस तरह हम वो छोटे क्लास में करते हैं, जैसे two six minus one two, इस तरह से हो गया कॉलमन मेथड। ठीक है, हम डायरेक्ट हॉरिजॉन्टल मेथड में करेंगे क्योंकि आप एट्थ क्लास के बच्चे हैं तो आपको थोड़ा बड़ा वाला सोचना पड़ेगा, बड़ा वाला मेथड यूज करना पड़ेगा। तो पहले हम ऐसे लिखेंगे, तो पहले हमें कौन सा लिखना है? फ्रॉम के बाद वाला जो हमारा माइन्यूएंड है, तो four L into ten N minus three M plus two L पहले लिखेंगे, फिर माइनस, क्योंकि हमें क्या करना है, सब्ट्रैक्ट दिस फ्रॉम दिस, यानी इसमें से इसको निकालना है। तो ये हमारा माइन्यूएंड हो जाता है, माइन्यूएंड बन जाता है। And minus three L into L minus four M plus five N. अब इसको थोड़ा सॉल्व करेंगे हम, देखिए क्या बन जाएगा, फोर टेन ज़ार फोर्टी और एल एन आएगा इसके साथ, फिर माइनस फोर थ्री ज़ार twelve L M plus four two ज़ार एट एल स्क्वायर। अब देखिए यहाँ पर क्या होगा, माइनस आएगा, थ्री वन ज़ार three L into L L square, minus minus plus आएगा, थ्री फोर ज़ार twelve L M minus plus minus three five ज़ार फिफ्टीन एल एन। समझ आ रहा है ना क्या किया हमने? अब देखिए क्या होगा, इसको थोड़ा सा अब यहाँ से हम सब्ट्रैक्ट करेंगे तो 40 एल एन यहाँ पर है, यहाँ पर माइनस फिफ्टीन एल एन है। 40 में से 15 निकालेंगे कितना आएगा, 25 L N minus twelve L M और यहाँ पर प्लस ट्वेल्व एल एम, ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे। आठ में से तीन एल स्क्वायर निकालने, आठ में से तीन एल स्क्वायर निकालने हैं तो प्लस आएगा, तो ये पांच एल स्क्वायर आएगा। इस तरह से इस वाले पार्ट का ये हमने आंसर निकाला। ठीक है, तो ये हमारा आंसर होता है। अब इसको थोड़ा सीधा लिखेंगे हम, तो एल स्क्वायर वाली टर्म पहले लिखेंगे, five five L square plus twenty five L N, क्योंकि इसकी डिग्री जो है ज़्यादा है। इस तरह से ये हमने इस वाले पार्ट का आंसर निकाला। अब हम आते हैं डी पार्ट की ओर, जो कि इस क्वेश्चन का आखिरी पार्ट। अब हम आते हैं इस क्वेश्चन के डी पार्ट की ओर, जो कि इस क्वेश्चन का आखिरी पार्ट है। सब्ट्रैक्ट दिस फ्रॉम दिस, इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करना है। तो फ्रॉम के बाद वाला नंबर ये जो है ये हमारा माइन्यूएंड है, ये हमारा सब्ट्रहेंड, तो पहले इसको लिखना है फिर इसको। तो देखिए हम क्या करेंगे, four C into minus A plus B plus C पहले लिखेंगे, फिर आएगा फ्रॉम की जगह पे माइनस आएगा और ये वाली एक्सप्रेशन हमें लिखनी है, three A into A plus B plus C. ठीक है, उसके बाद minus two B into A minus B plus C. अब इसको थोड़ा सॉल्व करेंगे, हल करेंगे, उसके बाद सब्ट्रैक्ट होगा इसका। तो ये देखिए क्या आ जाएगा, तो ये क्या बन जाएगा, minus four a c multiply होगा इसका, plus four b c plus four c square. Minus ऐसे ही रखेंगे, इसको अंदर हम पहले सॉल्व करेंगे जिससे कि आपको भी समझ में आसानी होगी। थ्री ए को ए के साथ मल्टीप्लाई होगा तो थ्री ए स्क्वायर बन जाएगा, क्योंकि बेसिस सेम ए की और पावर इनके ऐड होंगे। फिर three a b plus three a c minus two a b minus minus plus two b square minus plus minus two b c, ठीक है। अब इस माइनस से इन सभी को मल्टीप्लाई होगा तो ये बन जाएगा माइनस फोर ए सी ऐसे ही, प्लस फोर बी सी भी ऐसे ही, प्लस फोर सी स्क्वायर भी ऐसे ही आएगा, माइनस थ्री ए स्क्वायर बन जाएगा, ये बन जाएगा plus minus minus three a b, ये भी बन जाएगा माइनस थ्री ए सी, ये बन जाएगा प्लस टू ए बी, ये बन जाएगा माइनस टू बी स्क्वायर और ये बन जाएगा प्लस टू बी सी, ठीक है। तो देखिए पहले हम लिखेंगे minus three a square, degree बड़ी है इनकी, फिर माइनस टू बी स्क्वायर, फिर हम लिखेंगे प्लस फोर सी स्क्वायर, आ गए ये तीन। अब इसके बाद देखिए माइनस फोर ए सी है यहाँ पे और यहाँ माइनस थ्री ए सी है, क्या है minus four a c minus three a c तो माइनस सेवन ए सी बन जाएगा, plus four b c plus two b c तो ये प्लस सिक्स बी सी बन जाएगा। अब बचता है ये माइनस थ्री ए बी और प्लस टू ए बी, ये बन जाएगा माइनस ए बी। देखिए कैसे ये माइनस थ्री ए बी है और दूसरी टर्म जो है प्लस टू ए बी है, एक माइनस है एक प्लस है, तो होगा क्या, सब्ट्रैक्ट होगा, इसको क्या होगा, सब्ट्रैक्ट होगा, लेकिन साइन जो है वो बड़े वाले नंबर का रहेगा। किस वाले नंबर का, बड़े वाले। थ्री ए बी में से टू ए बी निकालेंगे तो ए बी आएगा, फिर बड़ा वाला कौन सा है थ्री ए बी, इसका साइन क्या है माइनस ए बी, तो इस तरह से यहाँ माइनस ए बी आएगा, ठीक है। इस तरह से हमारी एक्सरसाइज भी इसी क्वेश्चन के साथ खत्म होती है। तो हम मिलेंगे हमारे नेक्स्ट लेक्चर में, जिसमें हम नई एक्सरसाइज स्टार्ट करने जा रहे हैं।